नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से हीरो unique knowledge में, जहां पे आपको सिर्फ हीरो मोटोकॉर्प से रिलेटेड सारी जानकारियां समय समय पे मिलती रहती है। दोस्तों मैं हूं सुशील, आज आपके लिए लेके आया हूं glamour xtec का नया features, नए features के साथ में और नई टेक्नोलॉजी के साथ में। आप जो पहले ग्लैमर देखते थे वो पूरी तरीके से बदल चुकी है और जो आप अभी ग्लैमर देखेंगे ना वो बिल्कुल नए अवतार में आपको दिखेगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि इसके वेरिएंट कितने आते हैं, आपको आगे बताऊंगा इसका On Road Price, इसके कुछ बेहतरीन features, इसके टेक्नोलॉजी, इसकी mileage, आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता चलेगा जो कि बहुत ही बेहतरीन features हैं। अगर आप हीरो की ग्लैमर परचेज करने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं बताने वाला हूँ ग्लैमर के सारे राज जो आप जानेंगे इस वीडियो में। अभी कुछ दिन पहले मैंने सुपर स्प्लेंडर का वीडियो बनाया था, आप लोगों ने बोला था तो मैंने सुपर स्प्लेंडर का वीडियो बनाया था। दोस्तों ये भी सुपर स्प्लेंडर आपके सामने दिखी है जिसका मैंने आपको वीडियो दिया था। बहुत ही अच्छी टेक्नोलॉजी के साथ ये भी आपको दिखती है और इसकी मार्केट काफ़ी ज़्यादा बनी पड़ी है। लेकिन जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ ग्लैमर में, ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर से कहीं ज़्यादा features के साथ आपको देखने को मिलती है। तो अगर अभी दोनों के बीच में डिफरेंस की बात करें तो अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे तो उसकी वीडियो भी बना देंगे, वो भी मिल जाएगी आपको। लेकिन आज मैं बात करने वाला हूँ ग्लैमर के ऊपर, तो आपको सिर्फ ग्लैमर की बारे में बताऊंगा, इसके कुछ features और इसके कुछ टेक्नोलॉजी के बारे में बात करूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप एक बाइक खरीदते हुए सबसे पहले आप क्या देखते हैं? सबसे पहले इंजन देखते हैं, इंजन के साथ उसका पावर देखते हैं, बीएचपी देखते हैं, टॉर्क देखते हैं, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और तभी आप बाइक परचेज करते हैं। उसके बाद आप mileage देखते हैं, अगर mileage अच्छी हो तो आपके लिए बाइक काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। लेकिन अभी जो features इसमें चेंज हुए हैं, तो अगर इसका चाबी ऑन करते हैं तो आपको ये जो डीआरएल है ना, हेडलाइट डीआरएल जो आपको देखने को मिलता है, पूरी तरीके से एलईडी डीआरएल आपको देखने को मिलते हैं, वो पहले ही चमक जाते हैं, यानी शाइनिंग करते हुए आपको मिल जाते हैं। सेकंड जो इसका आपको हेडलैम्प देखने को मिलता है वो पूरी तरीके से एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलते हैं। जो पहले वाला ग्लैमर है उसमें एलईडी हेडलैम्प देखने को नहीं मिलता था। अब बात करते हैं इसके वेरिएंट के बारे में, ये कितने वेरिएंट में आता है? तो ये आपको चार वेरिएंट में मिलता है। सबसे पहला होता है ग्लैमर कैनवास। कैनवास में क्या होता है कि इसमें आपको जो ना फुली डिजिटल मीटर मिलता है, उसमें आपको डीजी एनालॉग मीटर कंसोल देखने को मिलता है और हाइलोजन में हेडलैम्प देखने को मिलते हैं। और जो glamour xtec है उसमें आपको फुली एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलते हैं और साथ में आपको पूरी तरीके से डिजिटल मीटर कंसोल देखने को मिलता है। अब इसके अगर वेरिएंट की बात करें तो ये आता है, अगर कैनवास में बात करें तो कैनवास में भी आपको ड्रम ब्रेक और डिस्क ब्रेक दोनों मिलते हैं, और अगर xtec की बात करें उसमें भी आपको डिस्क ब्रेक और ड्रम ब्रेक दोनों मिलते हैं। लेकिन जो अभी हमारे सामने बाइक खड़ी हुई है वो glamour xtec ड्रम ब्रेक है, इसमें आपको डिस्क ब्रेक वेरिएंट भी आता है। अगर ग्लैमर कैनवास और glamour xtec में बात करेंगे ना तो glamour xtec काफ़ी ज़्यादा features के साथ में ग्लैमर कैनवास से काफ़ी ज़्यादा features इसमें मिलते हैं।
और जो इसका एलईडी हेडलैम्प है वो पासिंग लाइट इसकी कैसी है, तो आप देख रहे हैं ना, पासिंग लाइट कुछ इस तरह से आपको मिल जाती है पूरी तरीके से एलईडी, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत के साथ साथ में आपको बिल्कुल सनलाइट जैसी रोशनी देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इसके साथ में जो इसका दूसरा फीचर चेंज किया गया है वो है इसका मीटर कंसोल। आप मीटर कंसोल इसका देखेंगे ना तो आपको इसके मीटर कंसोल में बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। आपको यहाँ पे आरपीएम मीटर मिल जाता है, उसके बाद ऑटोमीटर मिल जाता है, आप किस गियर में चल रहे हैं वो भी आपको मिल जाता है, किलोमीटर मिल जाता है, और उसके बाद में आपको टाइमिंग मिल जाती है, डेट मिल जाती है, bluetooth कनेक्टिविटी मिल जाती है। यानी ये आपका जो बाइक है ना, आपके फ़ोन से कनेक्ट हो जाएगा और आपको टर्न बाई टर्न नेविगेशन देता है। अगर आप कहीं का भी ट्रिप डालेंगे, हीरो का एक ऐप आता है हीरो राइडर, आप उस ऐप से इस बाइक को bluetooth से कनेक्ट कर सकते हैं और कहीं इसका आप ट्रिप डाल देंगे तो आपको ये टर्न बाई टर्न नेविगेशन देता है। यानी आपको मैप चलाने की जरूरत नहीं है, ये बाइक आपको खुद ही बताएगा कि आपको किस लोकेशन पे जाना है और कहाँ मुड़ना है, कहाँ नहीं मुड़ना है। सेकंड, इसके आगे बात करेंगे यहाँ पे, तो आप ये देखिए यहाँ पे आपको ट्रिप मीटर भी मिलती है और एवरेज भी देखने को मिलता है कि आप कितने किलोमीटर पर आवर की एवरेज पा रहे हैं। साथ में आपको टाइमिंग तो मिल जाती है, डेट मिल जाती है। और यहाँ पे आप दो बटन देख रहे हैं ना, ये है सेलेक्ट और मोड का। इस बटन को आप प्रेस करके अगर आपकी टाइमिंग चेंज हो गई है तो आप उसे सेट भी कर सकते हैं। और अगर इसके आगे फीचर की बात करें तो यहाँ पे आपको इस बाइक में इनबिल्ड चार्जर देखने को मिलता है। आप ये देख रहे हैं ना, यहाँ पे आपको इनबिल्ड चार्जर देखने को मिलता है। आप अपनी बाइक चलाते हुए यूएसबी के थ्रू अपना फ़ोन चार्ज कर सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा और बेहतरीन features इसमें दिए गए हैं। अगर आप अपनी बाइक में चलाते हुए कहीं भी अगर फ़ोन डेड हो जाता है तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है। बट अभी जो ग्लैमर आ रही है इसमें ऐसा नहीं है, आप चलते रहिए और कहीं भी जा रहे हो लेकिन अपना फ़ोन बड़े आराम से चार्ज कर सकते हैं। तो ये भी एक हीरो की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन features इसमें दिया गया है। दोस्तों अब मैं बात करने वाला हूँ इसके और एक चेंजेस के बारे में। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये जो आपको एलाइविल्स दिए गए हैं ना, यहाँ पे आपको स्प्लिट एलाइविल्स दिए गए हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे स्प्लिट एलाइविल्स दिए गए हैं। साथ में आपको एक टेपिंग दी गई है। उसके साथ साथ में आपको काफ़ी ज़्यादा बड़े और लंबे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं, जो कि आपके राइडिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है। उसके बाद में आपको यहाँ पे मस्कुलर बॉडी का फ्यूल टैंक मिल जाता है, जो कि 10 लीटर कैपेसिटी के साथ में आता है। इसके साथ में आपको ग्लैमर का थ्री लोगो और इसके जो ग्राफिक है ना, काफ़ी ज़्यादा चेंज है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे ग्राफिक दिए गए हैं। अगर इसके इंजन की बात करें तो 125 सीसी air cooled four stroke engine इसमें आपको मिलता है, जो सिंगल सिलेंडर के साथ में मिलता है। और अगर इसके बाद इसके गियर की बात करेंगे तो आपको फाइव स्पीड गियर बॉक्स मिल जाते हैं इस बाइक में, जो कि पहला आपका गियर लगेगा वो आगे लगेगा और बाकी चार गियर होंगे वो पीछे लगेंगे। इसके साथ में आपको साइड स्टैंड कट ऑफ का फीचर्स भी मिल जाता है। दोस्तों इसके बाद इसमें मोस्ट चेंजेस क्या हैं, तो इसमें आपको जो चैन कवर मिलता है ना, वो फाइबर का मिलता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये चेन कवर इसमें फाइबर का दिया गया है। जो पहले चेन कवर आते थे वो मेटल में आते थे, और मेटल में चेन कवर आने से होता क्या था, जो इसका नीचे का पार्ट है ना वो गल के खराब हो जाता था, जिसमें आ, कुछ लोहे की जंग लग जाती थी, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेकार हो जाती थी गाड़ी, और गाड़ी को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता था। इसलिए कंपनी ने इसमें फाइबर जो है चेन कवर लगाया है, जो कि आपके गाड़ी के हिसाब से सेफ्टी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है।
इसके बाद यहाँ पे लेडी फुटर्स मिल जाता है और जो इसका बैक सस्पेंशन है ना, वो टेलीस्कोपिक हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर है, जो फाइव स्टेप तक एडजस्ट करता है। तो आप इसे बड़े आराम से फाइव स्टेप तक एडजस्ट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर इसके रियल लुक की बात करें तो रियल लुक आपको कुछ देखने में ऐसा लगता है। यहाँ पे आपको काफी ज्यादा स्टाइलिश ग्रिल देखने को मिल जाते हैं, साथ में हीरो का लोगो देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर इसके मोस्ट चेंजेस की बात करें तो आप जो इसका टेल लैम्प देख रहे हैं ना, ये एलईडी टेल लैम्प सिग्नेचर में आपको देखने को मिल जाते थे, जो कि पहले आपको देखने को मिलता था हाइलोजन में। तो ये भी एक काफी ज्यादा अच्छा Features है। इसके बाद में आपको जो ये इंडिकेटर देखने को मिल रहे हैं ना, काफी ज्यादा फ्लेक्सिबल और बड़े इंडिकेटर आपको देखने को मिलते हैं। और अगर इस बाइक के मैन्युफैक्चरिंग की बात की जाए तो यहाँ पे आपको दो तीन दो हज़ार बाईस यानी ये मार्च में मैन्युफैक्चरिंग हुई है, तो ग्लैमर का ये बहुत ही लेटेस्ट मॉडल है, जो कि काफी ज्यादा अच्छे Features के साथ में आपको मिलता है। और दोस्तों अगर इसके और चेंजेस की बात करें तो आपको काफी ज्यादा स्टाइलिश और ग्राफिक के साथ साथ में आपको इस बाइक में आई थ्री एस टेक्नोलॉजी मिल जाती है। आई थ्री एस टेक्नोलॉजी आप देख रहे हैं जो आपकी फ्यूल की सेविंग करता है, और एफ आई टेक्नोलॉजी से ये बाइक तो लेस है ही है। यहाँ पे आपको काफी ज्यादा अच्छे परफॉर्मेंस वाली ब्रेक मिल जाती है, ब्रेक पैड मिल जाता है। अगर आप शूज रखेंगे तो उससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, यानी आपका जो पैर है ना इधर उधर फिसलेगा नहीं, जो कि काफी ज्यादा अच्छा Features इसमें दिया गया। इसके बाद अगर आई थ्री एस का आप बटन देखेंगे तो आई थ्री एस का बटन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। आप यहाँ देख रहे हैं, अगर आप आई थ्री एस ऑन करके चलाते हैं तो आप फ्यूल की ज्यादा सेविंग कर पाते हैं, आपको Mileage काफी ज्यादा अच्छी मिलती है। लेकिन अगर आप ऑफ करके भी चलाना चाहें तो आप अपने हिसाब से चला सकते हैं। अगर ऑन करके चलाएंगे तो आप कहीं भी अगर चल रहे होंगे और अगर बाइक को न्यूट्रल करेंगे और जैसे ही आप खड़े होंगे तो पाँच सेकंड के अंदर ऑटोमेटिक ये बाइक बंद हो जाती है, जिससे आपका फ्यूल का यूज नहीं होता है, आप अच्छा खासा Mileage पाते हैं। और अगर इसके Mileage की बात की जाए तो अगर आप सिटी और हाईवे दोनों पर ड्राइव करते हैं तो आपको साठ से लेकर सत्तर के बीच में Mileage देखने को मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है इस टेक्नोलॉजी के हिसाब से, क्योंकि एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक है तो पावर काफी ज्यादा जनरेट करता है, टॉर्क काफी ज्यादा जनरेट करता है। अगर इस बाइक के पावर की बात करें तो 10.7 बीएचपी का पावर जनरेट करता है पचहत्तर सौ आरपीएम पे, और अगर टॉर्क की बात करें तो 10.6 का टॉर्क जनरेट करता है 6000 आरपीएम पे। तो पावर तो जनरेट करेगा ही, और पावर के हिसाब से जो थोड़ा Mileage है ना वो थोड़ा आपको अप डाउन मिलता है, लेकिन आप 60 से लेके 70 की बड़ी आराम से Mileage इसमें पा सकते हैं। उसके बाद अगर और भी Features इसमें देखे जाएं तो आपको यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, आपको ये डायमंड चेसिस मिल जाता है। आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, आप यहाँ पे देख रहे हैं आपको डायमंड फ्रेम चेसिस मिल जाता है, जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। पहले आपको डायमंड फ्रेम चेसिस नहीं मिलता था, बट अभी आपको इस बाइक में डायमंड फ्रेम चेसिस मिलता है। तो दोस्तों glamour xtec के बारे में मैंने सारी चीजें आपको बता दी है, फिर भी अगर आप कुछ जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका रिप्लाई देने की मैं जरूर कोशिश करूंगा।
उसके बाद अगर आप ये बाइक परचेज करना चाहते हैं तो ये बाइक आपको मिलेगी कहाँ? तो ये बाइक आपको Singla Agency में मिल जाएगी, जिसका शोरूम का एड्रेस और फ़ोन नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है। आप उसे देख सकते हैं और कॉल भी कर सकते हैं और विजिट भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके On Road Price की। तो अगर आप glamour xtec का ड्रम ब्रेक वर्जन परचेज करते हैं तो आपको 97,000 में आपको मिल जाएगी। उसके बाद अगर आप इसका डिस्क ब्रेक वर्जन परचेज करते हैं तो आपको एक लाख दो हज़ार रुपये में ये बाइक मिल जाएगी। अगर आप फाइनेंस कराना चाहते हैं तो आप पंद्रह से बीस हज़ार रुपये देके बड़े आराम से ये बाइक फाइनेंस करा सकते हैं। और जो फाइनेंस का प्रोसेस है वो बहुत ही बेहतरीन है। Only Aadhaar card, PAN card और बैंक का अकाउंट होना चाहिए, साथ में बैंक का एक एटीएम होना चाहिए। और जो ईएमआई होगी आपकी ऑटोमेटिक डेबिट हो जाती है आपके अकाउंट से, क्योंकि पूरी तरीके से डिजिटल कर दिया जाता है। इसके बाद में अगर आप ये बाइक परचेज करते हैं तो आपको मिलता क्या क्या है, तो आपको इसके साथ में फाइव ईयर का इंश्योरेंस विद जीरो डेप, इसके साथ में आपको इंश्योरेंस में आपको पंद्रह लाख का पर्सनल एक्सीडेंटल कवर भी दिया जाता है। आप अगर गाड़ी कोई चोरी हो जाती है या फिर एक्सीडेंट हो जाती है तो पूरा पूरा क्लेम आपको मिलता है। साथ में अगर आपकी गाड़ी से किसी को नुकसान हो जाता है तो उसका भी आप क्लेम कर पाते हैं। इसके साथ में आपको रजिस्ट्रेशन का पैसा होता है, एक्सशोरूम प्राइस होती है, रजिस्ट्रेशन इंश्योरेंस, आपको ये चीज़ें इस On Road Price में मिलती है। इसके बाद अगर आप कुछ और परचेज करना चाहेंगे, जैसे आप इसमें कोई एक्सेसरी लगवाना चाहते हैं या फिर आप कुछ और परचेज करना चाहते हैं, हेलमेट परचेज करना चाहते हैं, तो वो आपको अलग से पे करना होगा। इसके बाद अगर आप इस वीडियो के रेफरेंस आएंगे तो आपको इस बाइक पे सीधे सीधे पंद्रह सौ रुपये का कैश डिस्काउंट मिलेगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप दिल्ली या दिल्ली एनसीआर से हैं, आप glamour bike परचेज करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के रेफरेंस से आके सीधे पंद्रह सौ रुपये का कैश डिस्काउंट पा सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। तो दोस्तों आज मैंने ग्लैमर के बारे में आपको सब कुछ बता दिया, और अगर आप ग्लैमर और सुपर का दोनों का कॉम्बिनेशन देखना चाहते हैं, इसके features जानना चाहते हैं और कौन सी बाइक बेस्ट है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर ज़्यादा कमेंट आए तो मैं उस पर वीडियो जरूर बनाऊंगा, आपको बताऊंगा आगे कि ग्लैमर और सुपर में कौन सी बाइक आपको लेनी चाहिए। तो मिलते हैं दोस्त एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक लेके किसी और मोटरसाइकिल के साथ या फिर किसी और बाइक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। आप लोग सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद, thank you.